हेलो एवरीवन, आज हम सीखेंगे कि जो android studio के में जब आप प्रोजेक्ट बनाते हैं तो ये एक एरर आ जाती है कि touch target is too small. ये मेरे पास दो एरर आई हुई हैं, फर्स्ट वैल्यू और सेकंड वैल्यू पे। अब इस पर मैं क्लिक करता हूँ तो ये वाली एरर है touch target is too small. और जब आप इसकी एक्सप्लेनेशन में जाएंगे तो ये कह रहा है this item height is 47 D P, consider making the height of this touch target 48 D P. वो कह रहा है कि इसकी 47 डी पी जो है हाइट है, इसको, अ, 48 करने, कर दें। तो ये जो एरर है इसे हम कैसे सॉल्व करेंगे? आपने सिंपली, ये मेरे पास दो एरर आई हुई हैं, फर्स्ट वैल्यू और सेकंड वैल्यू में। एक मैं प्रोजेक्ट बना रहा था कैलकुलेटर डिज़ाइन करने का, तो आपने यहाँ पे कोड में चले जाना है। ये हमारे पास टेक्स्ट व्यू में मेरे पास थी, ये फर्स्ट वैल्यू, फर्स्ट वैल्यू वाली ये वैल्यू है, ये जिसमें एरर आ रही थी वो ये वाला टेक्स्ट है। अब इसमें हाइट आपने कैसे सेट करनी है, आप यहाँ पे देखें, यहाँ पे हाइट क्या लिखी हुई है, रैप कंटेंट। इसकी जगह आपने 48 डी पी कर देना है। तो यहाँ पे हम लिखेंगे 48 डी पी। अब यहाँ पे नीचे मेरे पास सेकंड वैल्यू में भी यही एरर आ रही थी, तो सेकंड वैल्यू में भी आपने ये एडिट टेक्स्ट में ये मेरे पास सेकंड वैल्यू है, यहाँ पे भी रैप कंटेंट ही लिखा हुआ है, तो इसको आपने इसकी जगह आपने लिख देना है 48 डी पी। अब आपने यहाँ डिज़ाइन में चले जाना है दोबारा से। तो अब ये देखें यहाँ पे जो दो एरर आ रही थी कि टेक्स्ट व्यू जो है वो साइज़ इज़ टू स्मॉल, तो वो दोनों एरर ख़त्म हो चुकी हैं। तो इस तरह आप ये वाली एरर सॉल्व कर सकते हैं। I hope आपको आज की वीडियो पसंद आएगी। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.